हाय गाइस, जबरदस्त में आपका स्वागत है। दोस्तों, हाल ही में netflix ने little things season 4 का ट्रेलर आउट किया है, जिसका इंतजार आप और हम बेसब्री से कर रहे थे। ये एक कॉमेडी ड्रामा शो है जिसमें हम मिलेनियल कपल dhruv और kavya की स्टोरी देखते हैं। इस शो का पहला सीजन dice media ने यूट्यूब पर रिलीज किया था, जो कि एक जबरदस्त हिट साबित हुआ था। शो की अमेजिंग सक्सेस के बाद it was acquired by Netflix for season 2 and season 3, जो कि 2018 एंड 2019 में रिलीज किए गए थे। और अब 2021 में 15 अक्टूबर को रिलीज होने जा रहा है इसका fourth and final season. Audience is super excited for this season क्योंकि ये फाइनल सीजन होने वाला है और सभी ये बात जानना चाहते हैं कि स्टोरी का दी एंड किस पॉइंट पर होने वाला है। दोस्तों, शो के हिट होने के पीछे जितना बड़ा हाथ स्मार्ट और क्रिएटिव राइटिंग का है, उतना ही ऑन स्क्रीन देखने को मिली amazing chemistry between the couple का भी है। dhruv और kavya दोनों ने एक अलग ही लेवल का परफॉर्मेंस दिया और ऑडियंस ने दोनों ही कैरेक्टर्स को बेहद पसंद भी किया। दोनों ही अपने किरदार में जबरदस्त तरीके से छा गए। dhruv sehgal ने एक यंग इंडिविजुअल dhruv वत्स का किरदार निभाया है, जो कि अपनी गर्लफ्रेंड kavya कुलकर्णी के साथ लिव इन रिलेशनशिप में रहता है। दोस्तों, dhruv ना सिर्फ एक एक्टर है बल्कि dice media के वन ऑफ the founders में से भी एक है। इसके अलावा dhruv राइटर और क्रिएटर भी हैं और उन्होंने ही इस सीरीज की स्टोरी को लिखा है। वो ना सिर्फ अपने कैरेक्टर को इजीली कैरी कर पाते हैं बल्कि ऑडियंस उन्हें स्क्रीन पर देखकर खुद से कनेक्ट भी कर पाती है। dhruv इस सीरीज का पहला ऐसा रीजन है जो आपको ये सीरीज देखने के लिए अट्रैक्ट करता है। dhruv वाकई में एक ऐसा कंटेंट ऑडियंस के लिए लेकर आए जो दिलों को टच करता हुआ रियल लाइफ से भी कनेक्ट करवाता है। He has done a fabulous job with the content. वहीं दूसरी तरफ अगर बात करें kavya कुलकर्णी की, तो ये एक स्ट्रॉन्ग और इंडिपेंडेंट लड़की है जिसका किरदार निभाया है none other than Mithila Palkar ने। mithila ने अपने करियर की शुरुआत निखिल आडवाणी की मूवी कट्टी बट्टी से करी थी और इसके बाद ये नजर आई little things season 1 में, जिसके बाद उन्होंने पीछे मुड़कर नहीं देखा। अपने इनोसेंट लुक और अपने कैरेक्टर के लिए डेडिकेशन की वजह से ऑडियंस ने उन्हें बेहद पसंद किया और ऑडियंस इनसे एज अ व्यूअर काफी कनेक्ट भी कर पाई। mithila का kavya वाला कैरेक्टर आपको उनकी तरफ अट्रैक्ट कर ही देता है। दोस्तों, बात करें इन दोनों की केमिस्ट्री की, तो ये कहना बिल्कुल भी गलत नहीं होगा कि ये इस शो का बैकबोन है and the way they carry the show is commendable. इन दोनों की डायलॉग डिलीवरी और टाइमिंग एक सर्टेन वे में आपको अपना रिलेशनशिप याद दिलाता है। इनके छोटे छोटे झगड़ों में आप खुद को देखने लगते हैं and hence it becomes more relatable to you. ये शो दोनों ही एक्टर्स के लिए एक ब्रेक थ्रू साबित हुआ, जहां kavya के रोल को इतनी पॉपुलैरिटी मिली कि mithila रातों रात फेमस हो गई और उनके लिए बॉलीवुड के दरवाजे भी खुल गए। देखा जाए तो dhruv और mithila दोनों ही इस शो के लिए एकदम परफेक्ट हैं and they complement each other's performance. दोस्तों, ऑन स्क्रीन तो एक जबरदस्त कपल हैं, लेकिन रियल लाइफ में जब इनसे इनके रिलेशनशिप के बारे में पूछा गया तो mithila ने बताया कि एक दूसरे को डेट करने का थॉट कभी उनके माइंड में नहीं आया। mithila ने तो ये तक कहा कि डेटिंग तो दूर की बात है, शूटिंग सेट से बाहर हमने कभी एक दूसरे से बात करने की भी नहीं सोची।
even though they had known each other for 3 years. Pinkvilla को दिए गए एक इंटरव्यू में mithila ने बताया कि स्टार्टिंग में हमारी कॉन्वर्सेशन काफी ऑकवर्ड रही। dhruv, जो कि शो के राइटर भी हैं, उन्होंने mithila को शो के बारे में डिस्कशन करने के लिए बुलाया था, लेकिन mithila और dhruv दोनों ही इतने अनकंफर्टेबल थे कि ये मीटिंग हाफ एन आवर से ऊपर नहीं पहुंच पाई। दोनों के लिए शो ही मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग थी। dhruv शो को रियल स्टोरीज से इंस्पायर होकर बनाना चाहते थे और इसलिए उनके लिए ये जानना बहुत जरूरी था if Mithila is the right fit for Kavya. और फिर जब दोनों ने साथ में एपिसोड रीडिंग स्टार्ट की तब उन्हें ज्यादा नेचुरल फील हुआ। Now they are better friends. दोस्तों, आपको बता दें कि little things पहला ऐसा शो नहीं है जब इस जोड़ी ने साथ काम किया हो। dhruv ने mithila का न्यूज दर्शन शो के लिए भी ऑडिशन लिया था। हालांकि dhruv इसमें एज एन एक्टर नहीं काम कर रहे थे, वो इस शो को शूट कर रहे थे। न्यूज दर्शन एंड होने के बाद दोनों ने filter copy के कुछ प्रोजेक्ट्स पर काम भी किया है, जिसमें dhruv एक को राइटर रहे। उनके projects confusing things girlfriends say and annoying things boyfriends do में उनकी केमिस्ट्री के लिए उन्हें काफी पॉजिटिव रिस्पॉन्स भी मिला। अपने एक इंटरव्यू में mithila ने मेंशन किया, people enjoyed our chemistry which came as a pleasant surprise for both of us because we didn't really know each other well. People wanted to watch more of us on screen together. और उसके बाद ही dhruv ने little things के लिए स्क्रिप्ट लिखी। ओवरऑल ये सीरीज हमें हमारी लाइफ में चल रहे छोटे छोटे इश्यूज दिखाती है और साथ ही साथ इन इश्यूज की वजह से हो रहे इम्पैक्ट्स किस तरह से हमारे कैरेक्टर और पर्सनालिटी को अफेक्ट करते हैं ये भी दिखाती है। तो दोस्तों, mark the date for its upcoming 4th season जो कि रिलीज होगा 15 अक्टूबर को only and only on Netflix. हमारे चैनल जबरदस्त को सब्सक्राइब अवश्य करें और आपको ये वीडियो कैसी लगी ये हमें comment सेक्शन में जरूर बताएं। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट video में। Thanks for watching.